महला किस आयुतत गर्वती हो सकती हैं? महला की उम्र और उसकी गर्वती होने के बीच 15 DLC होता है। सोध कहते हैं कि उम्र बढ़ने के साथ महला के गर्वती होने की संभावना भी कम होती जाती है। बग्यानिक अधार पर डक्टरों का कहना है कि किसी किसोरी के पीरियट आते ही उसका रिप्रोडेक्टिव सिस्टम भी एक्टिव हो जाता है। इस तरह एक महला मिन्योपोज दावर में पहुचने से पहले तक सिसु को जर्म देने में सच्छत होती है। इस अधार पर एक महला की रिप्रोडेक्टिव आउड बारा वर्स से लेकर लगभक एक्क्याउन वर्स तक मनी गई है। आज हम आपको इस वीडियों में इसी विशे पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि एक महला कितनी उम्र तक गर्भती हो सकती है। महला के गर्भती होने की समय सीमा कोई भी महला मिनो पोज की उम्र तक सिसु को जर्म देने में सच्छम होती है। लेकिन गर्भवस्ता के लिए सबसे सही समय 20 वर्स से लेकर 35 वर्स के बीच माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उम्र बढ़्ने के साथ साथ महला के गर्भती होने की छम्ता कम होने लगती है। इस बात को कुछ तथों के अनुसार हम आपको समझाते हैं। यदि 20 वर्स वह इससे अधिक उम्र की स्वस्त महिला के गर्वती होने की संभावना 25 प्रतिसत तक होती है जिसे सबसे बहतर माना गया है 30 से लेकर 35 वर्ष की स्वस्त महिला के गर्वती होने की संभावना घटकर 20 प्रतिसत रहे जाती है जिसे चिंता का विशे नहीं माना जाता है वहीं 35 वर्ष के बाद स्वस्त महिला के गर्वती होने की संभावना सिर्फ 15 प्रतिसत रहे जाती है इसी प्रकार 40 वर्ष वो उससे अधिक आयो की स्वस्त महिला के गर होती होने की संभावना महच 5 प्रत्सत रह जाती है जन्म की समय महिला के सरीर में प्राकृतिक रूप से करीब 20 लाख अंडे यानि एक्स होते हैं जो साल दर साल कम होते जाते हैं 37 वर्ष के होने पर इन अंडो की संख्या घटकर 25 रह जाती है वहीं 50 वर्ष से अधिक होते ही ये अंडे सिर्फ 1000 बचते हैं उम्र बढ़ने के साथ साथ इन अंडो की क्वालिटी भी कम होने लगती है बढ़ती उम्र के साथ महिला को एंडो मेट्रियोसिस और ट्यूबल डिजी जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं जिसका असर सीधा प्रेजन चमता पर पड़ता है इसके अलावा स्मोकिंग, रेडियेशन और कीमो थिरेपी जैसे टैंसर की इलाज वो पेलविक इंफेक्शन भी गर्वती होने की छमता को परभावित कर सकता है 35 वर्ष से अधिक की आयू में गर्वती होने पर क्या-क्या जोखिम हो सकते हैं तो 35 उम्र में गर्वती होने पर महिला को निम्न प्रकार की सारे दिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है जैसे जेट सेनल डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेसर, प्री एंक्लेमिस्या, प्लेसेंटा प्रीविया, मिसकारिट, प्रीमिस्च्योर दिलिवरी, स्टील बर्प, सिजेरियन दिलिवरी, दिलिवरी के बाद हैवी ब्लीडि, जन्म के बच्चे का कम वजन, डाउन सिंड्रोम जैसी क्रोमोसोम समस्या हो सकती है, तो आज हमने वीडियो में जाना महिला प्रियेट्स की सुरुवाद से लेकर मेनो पास तक गर्वती हो सकती है, फिर भी बहतर यहीं माना गया है कि महिला 35 वर्ष से अधिक की होने पर गर्वती होने का जोखिम नाने, इससे मा होने वाले सिसू दोनों को नुक्सान हो सकता है, अगर कोई महिला बढ़ती उम्र में गर्वती होना चाहती है तो उसे प्लानिंग से पहले गायनो लाजिस्ट की सला जरूर लेनी चाहिए, तो ये था आज का हमारा वीडियो की महिला किस आयो तक गर्वती हो सकती है, तो उमिद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, गर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल पो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को आण करें, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, मिलते हैं फिर अगले टाप इस पे, तब तक के लिए झाले बसक्राइब